राम राम। आज हम Vishnu Sahasranaam के श्लोक 119 का उच्चारण और हिंदी अर्थ देखेंगे। पहला चरण आ, आ के साथ आधा त आत, म में अ मिक्स करेंगे आत्म। योनि, ई की मात्रा है तो विसर्ग को पढ़ेंगे ही, योनि ही। आधा स व पूरे के साथ स्व, य पूरा य में अ मिक्स करेंगे स्वय। शब्द पूरा आने के बाद य पे अनुस्वार आधा म स्वयं जातो। पहला चरण वापस, आत्मयोनि ही स्वयं जातो। दूसरा चरण व पे आई की मात्रा वही, खा न में अ मिक्स करेंगे वही खान, अ की मात्रा न में तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, वही खान ह। सा म में अ मिक्स करेंगे साम, गा य न दोनों अक्षर पूरे दोनों में अ मिक्स करेंगे गायन, न में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, गायन ह। दूसरा चरण फिर से वैखानः सामगायनः। पहला और दूसरा चरण साथ में आत्मयोनिः स्वयं जातो वैखानः सामगायनः। तीसरा चरण देव व में अ मिक्स करेंगे देवकी, की की मात्रा बड़ी है देवकी, न के साथ आधा न नन, द न दोनों अक्षर पूरे दोनों में अ मिक्स करेंगे नन द न, न में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, नंदन ह। फिर है स्र, स्र का अर्थ होता है स आधा और र पूरा, एस आर ए। स्र के साथ आधा श षटकोण वाला स्रष्टा, स्रष्टा। तीसरा चरण फिर से देवकी नंदन स्रष्टा, स्रष्टा, स्रष्टा नहीं बोल रहे, स्रस, स्रस, स्रष्टा। चौथा चरण, अब पहले क्षत्रिय है, क्षत्रिय का अर्थ होता है आधा क और श से षटकोण पूरा। यहाँ पर क्षत्रिय पर ई की मात्रा है तो बन जाएगा आधा क और श पर ई की मात्रा क्षी, क्षी। ती की मात्रा बड़ी लंबा खींचेंगे क्षितीशः, श में अ मिक्स किया और श में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ा ह, क्षितीशः। पा, प में अ मिक्स करेंगे पाप, ना श न, श न दोनों अक्षर में अ मिक्स करेंगे नाशन, न में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, नाशन। चौथा चरण फिर से क्षितीशः पापनाशनः।
तीसरा और चौथा चरण साथ में देवकी नंदनः स्रष्टा क्षितीशः पापनाशनः। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ। आत्मयोनिः स्वयं जातो वैखानः सामगायनः। देवकी नंदनः स्रष्टा क्षितीशः पापनाशनः। फिर से आत्मयोनिः स्वयं जातो वैखानः सामगायनः। देवकीनन्दनः स्रष्टा क्षितीशः पापनाशनः। श्लोक का अर्थ देखते हैं। आत्मयोनि आत्मयोनि यानी जिनका कारण दूसरा कोई नहीं है, ऐसे स्वयं योनि स्वरूप मतलब जो किसी और के कारण उत्पन्न नहीं होते, जो स्वयं ही है, उनके कारण ये संपूर्ण संसार, सारे लोक उत्पन्न होते हैं। तो जिनका कोई और कारण नहीं है, आत्मयोनि जो स्वयं खुद ही योनि स्वरूप है। स्वयं जातो यानी जो स्वयं अपने आप अपनी इच्छा से प्रकट होने वाले हैं। वैखानः जो पाताल में रहने वाले हिरण्याक्ष का वध करने के लिए पृथ्वी को खोदने वाले हैं। सामगायन यानी जो सामवेद का गायन करने वाले हैं। देवकी नंदन, नंदन का अर्थ होता है पुत्र, तो जो माँ देवकी के पुत्र हैं। सृष्टा यानी इस समस्त लोकों के रचयिता हैं। क्षितीशः यानी इस पृथ्वी के पति हैं, स्वामी हैं। पापनाशन जो पाप का नाश करने वाले हैं, किसके द्वारा? स्मरण, कीर्तन, पूजन और ध्यान करने से पापों का नाश करने वाले। यहाँ भगवान विष्णु के नौ सौ पिचासी नाम से नौ सौ बानवे नाम पूरे होते हैं। पूरे श्लोक का अर्थ एक बार फिर से, जिनका कारण दूसरा कोई नहीं, ऐसे स्वयं योनि स्वरूप, स्वयं अपने आप जो स्वेच्छा पूर्वक मतलब अपनी इच्छा से प्रकट होने वाले हैं, जो पाताल में रहने वाले हिरण्याक्ष का वध करने के लिए पृथ्वी को खोदने वाले हैं, सामवेद का गायन करने वाले हैं, देवकी के पुत्र हैं, समस्त लोकों के रचयिता हैं, पृथ्वी के पति अर्थात स्वामी हैं और स्मरण, कीर्तन, पूजन और ध्यान करने से समस्त पाप समुदाय का नाश करने वाले हैं। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूं नहीं। नारायण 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 नारायण।